StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों एक बहुत बड़ा डेवलपमेंट हुआ है। जैसा कि आपको याद होगा दो तीन महीने पहले भारत ने इनविटेशन भेजा था पाकिस्तान को कि आप SCO Summit के अंदर आइए, जो कि गोवा के अंदर होने वाला है। फाइनली आज कुछ घंटे पहले ही पाकिस्तान की तरफ से अप्रूवल आ गया और ये आप देख सकते हो एक इंटरनेशनल खबर बन गई है कि पाकिस्तान के Foreign Minister, आपको पता ही होगा bilawal bhutto zardari, वो भारत आएंगे इस मीटिंग के लिए। इसके बारे में हम डिटेल से जानेंगे कि एग्जैक्टली क्या है ये, इसका सिग्निफिकेंस क्या है, पहले इसके पहले यहां पर कौन से Foreign Minister भारत आए थे, बहुत कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा, अगर आप upsc की तैयारी कर रहे हैं, स्पेशली 2024 का अगर आप एग्जाम लिख रहे हैं, एक बड़ा मौका है आपके पास कि आप इस सेल का फायदा उठा सकते हैं, क्योंकि ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अप्रैल कल जो है सिविल सर्विसेज डे के मौके पर आज और कल आपको ये पूरा ऑफर मिलेगा। हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में इसका लिंक दिया है, वहां पर जाकर यूज करना है कोड आपको अंकित लाइव, ताकि ये पूरा कोर्स सबसे कम दाम पर आपको मिल सके। मैं बता दूं कि अगर आप 2024 या 25 का एग्जाम लेते हो, ये जो बैच लेते हो, और अगर आपका प्रीलिम्स क्रैक होता है तो फ्री ऑफ कॉस्ट में ये मेंस रेसिडेंशियल प्रोग्राम मिलेगा, जिसके तहत दिल्ली के StudyIQ हेडक्वार्टर आपको बुलाया जाएगा। यहां पर रहने की सुविधा, खाने की सुविधा, सब कुछ, मेंस की तैयारी फ्री ऑफ कॉस्ट में मिलेगी। और इसके साथ साथ अगर आप ईपीएफओ का बैच लेना चाहते हैं तो ये ले सकते हैं। और अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली हुआ क्या है। जैसा कि मैं कह रहा था, शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन एससीओ, आपको पता ही होगा, भारत भी इसका मेंबर बना था 2017 में। तो अभी क्या है, भारत के पास इसकी प्रेसिडेंसी है। जो भी मीटिंग्स होंगे एससीओ से रिलेटेड वो भारत के अंदर होंगे। पिछले साल 2022 में इसकी जो प्रेसिडेंसी थी वो थी उज्बेकिस्तान के पास। तो आपने देखा ही होगा भारत की तरफ से एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर साहब हो गए या फिर जो अजीत डोभाल साहब हो गए, वो गए थे वहां पर उज्बेकिस्तान में। लेकिन अब बारी है बाकी के मेंबर्स को भारत आने की। और ये जो मीटिंग है, मैं बता दूं, गोवा के अंदर, ये बेसिकली एससीओ के जो मेंबर्स हैं, उन टोटल एससीओ के 8 मेंबर्स हैं, मैं भी आपको आगे दिखाऊंगा। तो ये जो 8 देश, देश हैं उनके जो Foreign Minister हैं, फॉरेन डेलीगेशन है, वो भारत आएगा। अब इसमें डाउटफुल यही हो रहा था कि क्या पाकिस्तान अपने Foreign Minister को भेजेंगे। फाइनली आप देख सकते हो कि ये जो 4 और 5 मई को ये मीटिंग होने वाली है गोवा में, इसमें पाकिस्तान ने एक्सेप्ट कर लिया है। ये स्पोक्स पर्सन जो मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स है उनकी तरफ से ट्वीट आया है और साथ ही साथ उनका यह भी कहना है कि देखिए हमारा ये जो डिसीजन था भुट्टो जरदारी को भेजना, ये एक प्रकार से हमारा जो कमिटमेंट है एससीओ चार्टर के लिए वो दिखाता है। और इसके साथ साथ यहां पर जो हम चाहते हैं Foreign Policy प्रायोरिटीज पर रखना, वो यहां पर साफ-साफ दर्शाता है। देखिए ये जो मीटिंग होने वाली है, अब इसका सिग्निफिकेंस क्या है, मतलब कि पाकिस्तान के Foreign Minister भारत आ रहे हैं, इसका मतलब क्या है, इसका इतना ज्यादा चर्चा क्यों हो रही है, ये मैं आपको बताता हूं। देखो पिछले कई वर्षों में आप देखोगे It would be the highest level visit to India by any Pakistani leaders in recent years. क्योंकि पिछले बार कब हुआ था कि पाकिस्तान के बड़े कोई लीडर भारत आए हो, ये हुआ था 2014 में। आपको याद होगा 2014 में जो चुनाव हुआ था लोकसभा का, उसमें एनडीए जो है, बीजेपी जो है जीत कर आई थी, prime minister Narendra Modi ji prime minister बन गए। और उस समय जब जब सेरेमनी चल रहा था प्राइम मिनिस्टर पद के लिए, जब शपथ ग्रहण चल रहा था, उस समय प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने कई लोगों को इनवाइट किया था, कई लीडर्स को इनवाइट किया था, स्पेशली सार्क देशों को, आपको याद होगा। तो यहां पर नवाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर थे उस समय पाकिस्तान के, वो भारत आए। तो पिछली बार ये इसको हो चुके हैं लगभग 9 साल। और अगर हम स्पेसिफिकली Foreign Minister की बात करें, पाकिस्तान के Foreign Minister, वो पिछली बार आई थी 2011 में, आपको याद होगा हिना रब्बानी खार, जब मनमोहन सिंह जी की गवर्नमेंट थी। तो इसी की वजह से इतने सालों के बाद कोई पड़ोसी देश, आपको पता ही है कि रिलेशंस हमारे अच्छे नहीं हैं, लेकिन इतने सालों के बाद आना, इसीलिए इसका महत्व जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। और भारत ने, आप देख सकते हो, भारत ने यहाँ पर पाकिस्तान को जो इनविटेशन है वो इसी साल जनवरी के महीने में भेजा था। और इसका एक और मैं आपको इंपॉर्टेंस बताता हूं। जब भारत ने इनविटेशन भेजा था पाकिस्तान को कि आप भारत में आइए, पा, पाकिस्तान के Foreign Minister भुट्टो जो हैं वो भारत आ सकते हैं, तो इसके जस्ट पहले अगर आपको याद हो, पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ, उन्होंने बेसिकली कहा कि हम भारत के साथ बातचीत करने के लिए तैयार हैं और स्पेशली जो कश्मीर रीजन को लेकर पूरा मुद्दा है उसको सुलझाने को तैयार हैं। और इसी के कॉन्टेक्स्ट में इंपॉर्टेंट हो जाता है। लेकिन इसके साथ साथ आपको यहां पर एक और चीज समझनी है कि दोनों देश के जो रिलेशंस है पिछले कुछ वर्षों में बहुत ज्यादा खराब हो गए हैं। स्पेशली आपको याद होगा पुलवामा टेरर अटैक जो हुआ था 2019 में, जिसमें हमारे जो चालीस चालीस जो हमारे जवान हैं वो वीर गति को प्राप्त हुए थे। तो ये डायरेक्ट इल्जाम भारत जो है भारत ने पाकिस्तान के ऊपर ही लगाया था। ऑल्दो अभी रिसेंटली आपने देखा होगा जो फॉर्मर गवर्नर हैं कश्मीर के, जम्मू कश्मीर के, उन्होंने कुछ इल्जाम लगाए हैं भारत सरकार के ऊपर, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के ऊपर, ठीक है, वो एक अलग मुद्दा है। लेकिन इस इंसिडेंट के बाद भारत ने यहां पर बालाकोट स्ट्राइक किया था, आपने देखा होगा। और ये स्ट्राइक आपको याद होना चाहिए, 1971 का जो वॉर हुआ था भारत पाकिस्तान में, जिसमें एयरफोर्स का इस्तेमाल किया गया था, उसके बाद पहली बार आपको देखने को मिलेगा। सिचुएशन इतना ज्यादा तनाव हो गया था कि ऑलमोस्ट लग रहा था कि दोनों देश जो हैं वो वॉर पर आ सकते हैं। खैर जो भी है, दोनों देश के बीच में आप देखोगे तो तीन वॉर्स हो चुके हैं 1947 से। और इसका सबसे मेन मुद्दा है वही है बार बार जो पाकिस्तान दोहराता रहता है, वो है कश्मीर, कश्मीर, कश्मीर। और भारत ने लगातार ये तो बोला ही है पाकिस्तान को कि आप जो इंसर्जेंसी करते हो, टेररिज्म फैलाते हो भारत के अंदर, उसको खत्म करिए। ऑल्दो पाकिस्तान ने ये जो चार्जेस हैं उसको डिनाई किया है। इसके साथ साथ आपको एक और चीज पता होना चाहिए, 2019 में भारत ने जो कदम लिया था कि जो आर्टिकल 370 है उसका महत्व भी खत्म कर दिया एक प्रकार से। उसके बाद पाकिस्तान ने यह कहा कि हम जो डिप्लोमेटिक रिलेशंस हैं भारत के साथ उसको डाउनग्रेड कर रहे हैं। तो इन सारे कॉन्टेक्स्ट में अगर आप देखोगे ये विजिट बहुत इंपॉर्टेंट है। अब क्वेश्चन ये है कि क्या पाकिस्तान के Foreign Minister भारत आएंगे तो इससे क्या चीजें इंप्रूव होंगी? देखो यहां पर क्या होता है ना कि एससीओ के इतने सारे मेंबर्स हैं, उनके सभी Foreign Minister भारत आ रहे हैं, तो भारत के foreign minister, external affairs minister एस जयशंकर साहब ज्यादातर जो Foreign Minister हैं इन देशों के, उनके साथ बायलैटरल मीटिंग करेंगे। क्वेश्चन ये है कि क्या एस जयशंकर साहब जो भुट्टो हैं पाकिस्तान के Foreign Minister, क्या उनके साथ भी बायलैटरल मीटिंग करेंगे, या फिर जो ये समिट होगा उसमें जो एक फॉर्मल एक्सचेंजेस होता है क्या वहीं तक सीमित रह जाएगा, या फिर एक प्रॉपर बायलैटरल मीटिंग होगी एस जयशंकर साहब और भुट्टो के बीच में। ये पूरी दुनिया निगाहें लगाकर रखेगी क्योंकि यही इंपॉर्टेंट है सबसे ज्यादा। आप फॉर्मली भारत आ सकते हो, यहां पर आकर चीजें जो है फॉर्मल तरीके से खत्म हो जाएंगी तो उसका कोई बहुत महत्व नहीं होगा। ऑल्दो मैं आपको बता दूं, ये जो भुट्टो हैं, bilawal bhutto, इनको लेकर काफी प्रोटेस्ट भी हुआ था पिछले साल दिसंबर के महीने में, क्योंकि आपको याद होगा यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का मेंबर था, आपको पता ही था भारत जो है पिछले साल एक्सपायर हुआ है, दो ईयर का मेंबरशिप। उस समय एक मीटिंग चल रही थी यूएनएससी के अंदर, और इस मीटिंग के दौरान क्या होता है कि सबसे पहले एस जयशंकर साहब यहां पर आरोप लगाते हैं कि पाकिस्तान को अपना terrorism जो चीजें हैं उसको खत्म करना चाहिए, पाकिस्तान को देखना चाहिए कि कैसे ओसामा बिन लादेन उसी के घर में था, फिर यहां पर अमेरिका ने आकर उसको वहां पर मारा। तो इसके उपलक्ष्य में क्या हुआ कि जो भुट्टो, bilawal bhutto हैं, उन्होंने पीएम मोदी को लेकर कुछ कमेंट कर दिया, बहुत ही खराब कमेंट किया। कमेंट यह था कि ओसामा बिन लादेन तो मारा जा चुका है, लेकिन गुजरात का जो बुचर है वो अभी भी जिंदा है। ये कमेंट यहां पर bilawal bhutto ने किया था। तो I hope कि आपको ये पूरा कॉन्टेक्स्ट समझ में आ रहा होगा कि ये डायरेक्ट कॉन्फ्रंटेशन देखने को मिला था एस जयशंकर और bilawal bhutto के बीच में, और इसी कमेंट को लेकर देश में काफी प्रोटेस्ट हुआ था। तो वही bilawal bhutto भारत इस समय आ रहे हैं। अब देखना होगा कि इसमें क्या इंप्रूवमेंट होगा क्या नहीं होगा। लेकिन भारत की प्रेसिडेंसी, मैं बता दूं कि पिछले साल जो प्रेसिडेंसी थी एससीओ की, वो थी उज्बेकिस्तान के पास, और, और उस समय हमारे एस जयशंकर साहब वहां पर गए थे समिट में, लेकिन अब भारत के पास आ चुकी है। मैं आपको बता दूं, एससीओ शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, इसको फॉर्म किया गया था 2001 में। इसके पहले इसका नाम हुआ करता था शंघाई फाइव ग्रुप, और बेसिकली एक प्रकार का mutual security political economic organisation है। इसका हेडक्वार्टर बीजिंग चाइना में मिलेगा। अभी प्रेजेंट में टोटल आठ मेंबर्स हैं इसके, China, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Russia, Tajikistan, Uzbekistan और भारत पाकिस्तान इसके मेंबर बने थे 2017 में। इसके साथ साथ इसके चार ऑब्जर्वर स्टेट भी हैं, अफगानिस्तान, बेलारूस, ईरान, मंगोलिया। देखिए क्या होता है कि यहां पर किसी को भी अगर मेंबर बनना है ना तो पहले उसको ऑब्जर्वर स्टेटस मिलना चाहिए। तो भारत पाकिस्तान भी पहले ऑब्जर्वर स्टेटस थे इसके अंदर। इसके अलावा इसके अंदर छह डायलॉग पार्टनर्स भी हैं, आप यहां पर देख सकते हो, ज्यादा ही है इनफैक्ट इससे, Azerbaijan, Armenia, Sri Lanka, Qatar, Saudi Arab, ये सब आपको देखने को यहां पर मिलेंगे। लेकिन ये जो एससीओ है इसका जो मेन गोल अगर आप देखोगे वो ये है कि सभी देशों के बीच में म्यूचुअल ट्रस्ट बना रहे, जो एक गुड नेबरनेस, नेबरलीनेस का जो एटीट्यूड होता है मेंबर देशों में वो यहां पर हो, और ज्यादा से ज्यादा पॉलिटिकल, ट्रेड, इकोनॉमिक और टाइज जो हैं वो यहां पर बने रहें। लेकिन इन सारी चीजों के बीच में एक और आपको पर्सपेक्टिव समझना है कि यहां पर चाइना की एक बड़ी डिप्लोमेसी देखी जा रही है, उसकी जीत देखी जा रही है। क्योंकि अगर आप सोचिए पाकिस्तान ने अलाउ किया, पाकिस्तान के Foreign Minister भारत आ रहे हैं, क्या आपको लगता है ये बिना चाइना के इजाजत के होगा? डेफिनेटली चाइना ने यहां पर कुछ ना कुछ पहल की होगी, कुछ किया होगा।
डेफिनेटली उसकी वजह से पाकिस्तान के Foreign Minister ने ये एक्सेप्ट किया और भारत वो आ रहे हैं। वैसे मैं आपको बता दूं, अभी रिसेंटली आपने देखा होगा कि ईरान और सऊदी अरब जो आपस में कट्टर दुश्मन है, उनके बीच में भी समझौता भी रिसेंटली चाइना ने कराया था और कई वर्षों की हॉस्टिलिटीज के बाद सऊदी अरब और ईरान ने कहा कि हम वापस से अपना जो डिप्लोमेटिक टाइज है वो रखेंगे और इनफैक्ट दोनों देशों में जो एम्बेसीज हैं उसको वापस से खोली जाएंगी। और इसके साथ साथ मैं आपको यह भी बता दूं कि सऊदी अरब भी यहां पर ऑब्जर्वर स्टेटस ले लिया है। आप देखे हो ना, सॉरी जो डायलॉग पार्टनर्स हैं वो आपका सऊदी अरब बन गया है। तो यहां पर जरूरी ये हो जाता है कि सऊदी अरब भी अब आगे चलकर एससीओ का मेंबर यहां पर बन जाएगा। तो ओवरऑल कॉन्टेक्स्ट में आप कह सकते हैं कि चाइना का इसमें एक बड़ा जीत यहां पर देखा जा रहा है। देखना होगा ये जो डेवलपमेंट हुआ है उससे क्या होता है आगे, क्या चार और पांच को यहां पर होने वाला है, काफी कुछ यहां पर देखना होगा आगे चलकर। लेकिन जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो कि जो डिमांड है हमारे मतलब ब्रिटिशर्स के टाइम में जो डिमांड थी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ फ्री india की, वो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने किस समय यहां पर एक्सेप्ट किया था, कौन से समय एक्सेप्ट किया था, यह आपको बताना है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डाला करता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया था, upsc की अगर आप तैयारी करो, कोई भी बैच लेना है, just use the code Ankit live. आज और कल आपके पास मौका है इस सेल का फायदा उठाने का। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।